हेलो एवरीवन, आज हम लोग डिस्कस करेंगे सीबीएसई अपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड में कुछ टॉपिक को हटा दिया है, डिलीट कर दिया है, यानी कुछ नया चेंज किया है। चेंज करने का मतलब जो पोर्शन कुछ टॉपिक को हटा दिया उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं कि इसको किस तरह से हम लोग को देखना है, ये बोर्ड के लिए क्या इसमें इसका इम्प्लीकेशन होगा, और फिर हम जो IIT और NEET का तैयारी करेंगे jee का, उसमें क्या इसका चेंज आएगा। तो हम लोग एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं जो डिलीट किया है जो पोर्शन को, जिस टॉपिक को, पहले ट्वेल्थ वाले को हम लोग डिस्कस करते हैं। तो बोर्ड पे यहाँ पे देखिएगा आप लोग, तो सबसे पहला जो चैप्टर है वो है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। इसमें क्या डिलीट किया पोर्शन को, इसमें सिर्फ डिलीट किया uniformly charge thin spherical shell, यानी कंडक्टिंग जो सेल होता है उसके बारे में आपको नहीं पढ़ना है, पोटेंशियल इलेक्ट्रिक फील्ड जो भी है उसको नहीं पढ़ना है, लेकिन आपको मेटल का पूरा का पूरा स्फेयर तो पढ़ना है, कंडक्टिंग स्फेयर पढ़ना है, नॉन कंडक्टिंग स्फेयर पढ़ना है, सिर्फ सेल को नहीं पढ़ना है। तो बहुत छोटा सा पॉइंट है, मतलब कि ये पढ़ना ही पढ़ना है। इतना मान लीजिए कि इसके बिना बिना कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन नहीं कर सकते, तो इससे कोई ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं। आप लोग ज़्यादा इतना पैनिक नहीं होना है कि यार ये चेंज कर दिया। बहुत लोग आप लोग मैसेज कर रहे थे कि सर चेंज कर दिया, क्या नहीं पढ़ना है। इतना ज़्यादा खुश होने का ज़रूरत नहीं है कि बहुत ज़्यादा सिलेबस आपका हटा दिया है। तो बोर्ड का जो तैयारी कर रहे हैं बहुत ही थोड़ा बहुत आपको माइनर किया है, लेकिन आपको बाकी कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए या फिर jee या NEET का प्रिपरेशन करने के लिए ये ये सब करना पड़ेगा। कुछ जगह पे आपको हेल्प मिला है, उसको हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। आगे चलिए, Current Electricity में बोला है क्या है, बोर्ड में नहीं पढ़ना। तो इसमें बोलता है कार्बन रेसिस्टर नहीं पढ़ना, कलर कोडिंग के बारे में नहीं पढ़ना, इसमें रटने वाला चीज़ था। आगे देखिए क्या बोला, ये तो ठीक है कि कार्बन रेसिस्टर कलर कोडिंग ही नहीं पढ़ने बोला, ये तो अच्छा बात है, लेकिन आगे में बोला सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन रेसिस्टर का पढ़ना ही नहीं है। बिना सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन के अब आगे का कोई काम Current Electricity का कर ही नहीं सकते। तो इसका देखिए साफ मीनिंग क्या है कि जो बोर्ड का आप एग्जाम देंगे ट्वेल्थ बोर्ड, तो उसमें सीबीएसई बोर्ड में क्वेश्चन पूछा जाता था, सीरीज और पैरेलल से रेसिस्टेंस बना देता था, आपको सर्किट सॉल्व करने के लिए देता था क्वेश्चन, तो वो सिर्फ बोर्ड में नहीं पूछेगा, लेकिन ये NEET और jee के लिए तो होगा ही होगा, तो ये पढ़ना ही पढ़ना है, तो सबको पढ़ना ही, इतना मानिए, कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं कर दिया कि इसको हटा दिया है। आगे चलिएगा मूविंग चार्ज और मैग्नेटिज्म में, तो साइक्लोट्रॉन है, नहीं पढ़ना है, ठीक है, इसको नहीं पढ़ना है, ये बोर्ड के लिए पूछा जाता था, इसको नहीं पढ़ना है। अगला जो पॉइंट है मैग्नेटिज्म एंड मैटर, इसमें अच्छा खासा पोर्शन को हटाया है। तो इसमें डिस्कशन जो हम लोग कर रहे हैं ना, इसका मतलब भी समझ लेते हैं क्या कि इसे बोर्ड के लिए तो ठीक है, सीबीएसई जो दिया है कि बोर्ड में चेंजिंग आएगा, लेकिन एक बात सोचिए कि 2021 में जो बोर्ड देंगे, ये इस सेशन में जो बोर्ड देने वाले हैं अगले वाले 2021 में, उसी के साथ वो NEET और jee भी एग्जाम देंगे। तो इसका मतलब जो सीबीएसई जो चेंज किया है एनसीईआरटी में भी चेंज आएगा सिलेबस में। तो इसका हमको लगता है, अभी तो आया नहीं ऐसा कुछ ऑफिशियल, पर हमको ऐसा लगता है कि NEET और jee के सिलेबस में इसी टाइप का कुछ चेंज रहेगा। जितना रिड्यूस सीबीएसई किया है, सेम जो पोर्शन दिया यही पोर्शन आपको पूछेगा वहाँ एग्जाम में। तो हम लोग जो पोर्शन इसमें से हटाया है टॉपिक, उसी के कॉन्टेक्स्ट में करके हम लोग अगला साल यानी 2021 के लिए जो NEET और jee का प्रिपरेशन कर रहे हैं उसको ध्यान में रखेंगे।
फिर से बोल रहे हैं ये जो दिया है ये इन्फॉर्मेशन सिर्फ बोर्ड के लिए है, लेकिन हमको ऐसा लगता है कि जैसा ये सिलेबस है वैसा ही सिलेबस NEET में होगा, क्योंकि इतना कॉमन सेंस सबका है कि बोर्ड में लड़का को पूछ बोलेगा कि ये चीज़ मत पढ़ो और एग्जाम में पूछ देगा कैसे, तो उसी के लिए बोल रहे हैं कि ये जो चीज़ चेंज लाया ना इसी के कॉन्टेक्स्ट में हम लोग को बोर्ड उसका jee का और NEET का प्रिपरेशन भी करना है। तो अगला है मैग्नेटिज्म मैटर, इसमें काफ़ी हेल्प आपको मिल गया है। लगभग इसमें जो मेन मेन पॉइंट है सारा को नहीं पढ़ना है, वो हटा दिया है। तो इसमें क्या क्या हटा दिया है, मैग्नेटिक जो बार होता है, बार मैग्नेट, बार मैग्नेट या परमानेंट मैग्नेट, उसके कारण एक्सिस और परपेंडिकुलर एक्सिस पे मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, उसको नहीं पढ़ना है। टॉर्क वर्क नहीं पढ़ना, हालांकि बहुत टफ नहीं हुआ करता था, आसानी था, इसको हटा दिया है। फिर जो पैरामैग्नेटिक, डाई, फेरोमैग्नेटिक ये चीज प्रॉपर्टी पढ़ना था वो सारा हटा दिया है। तो इसमें बहुत सारा पोर्शन हटा दिया, बहुत छोटा सा माइनर पॉइंट आपको, जैसे अर्थ मैग्नेटिज्म हो गया या फिर कपल उसके कारण लूप के कारण जो मैग्नेटिक डायपोल होता है वो पढ़ना है, छोटा सा पॉइंट पढ़ना है, पर इसमें अच्छा खासा पोर्शन को आपको इसमें से हटा दिया है। अगला है Alternating Current. Alternating Current में पावर फैक्टर वाटलेस Current नहीं पढ़ना है। तो Alternating Current में एक है पावर फैक्टर का जो टर्म है अपने नोट्स में देखिएगा, तो उतना सेक्शन नहीं पढ़ना, उससे भी क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता था। तो इतना मान लीजिए कि NEET और jee में भी यहाँ से नहीं क्वेश्चन रहेगा, तो इतना क्वेश्चन कोर्स पोर्शन को नहीं करेंगे, लेकिन ट्रांसफार्मर को पढ़ना पड़ेगा, यहाँ भी ट्रांसफार्मर को पढ़ना है, बाकी सब सिलेबस एज it चीज जो हटाया है बस उसको हटा दिया है। आगे है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, तो ठीक है डिस्प्लेसमेंट Current बहुत डिटेल में हम लोग पढ़ते भी नहीं थे, जिसमें ज़्यादा फायदा हुआ नहीं। Ray Optics ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, तो यहाँ पे एक चीज़ हो गया आपको फायदा कि मिरर पूरा का पूरा नहीं पढ़ना है, प्लेन मिरर, स्फेरिकल मिरर में कॉन्केव और कॉन्वेक्स मिरर पूरा हटा दिया है। स्कैटरिंग वैसे भी हम लोग नहीं ज़्यादा पढ़ते थे। Resolving power microscope and telescope, तो यहाँ पे देखिए टेलीस्कोप का मैग्निफिकेशन पढ़ना है सिर्फ, उसका क्या नहीं पढ़ना, रिजॉल्विंग पावर के बारे में नहीं पढ़ना है। तो बहुत ज़्यादा हेल्प रिजॉल्विंग पावर का छोटा सा फार्मूला होता था, एक मैग्निफिकेशन का छोटा सा आधा पार्ट समझिए कि ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का आधा पार्ट पढ़ना है, आधा नहीं पढ़ना। तो हेल्प तो मिल ही गया हम लोग को, अच्छा खासा इसमें हेल्प मिला है। पोलराइजेशन होता था, एक अच्छा खासा चैप्टर है हम लोग वेव ऑप्टिक्स के लास्ट में, तो पोलराइजेशन को बिल्कुल हटा दिया, पोलराइजेशन पढ़ना नहीं है। अब है photo electric effect, dual nature जिसको बोलते हैं, तो इसमें एक एक्सपेरिमेंट है, इसको नहीं पढ़ना है, तो बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं है, ये बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं हुआ इसमें। न्यूक्लियाई में काफ़ी आपको हेल्प हो गया क्योंकि पूरा लगभग पूरा हटा दिया न्यूक्लियाई को। न्यूक्लियाई में देखिए रेडियो एक्टिविटी को हटा दिया, अल्फा बीटा गामा रेडिएशन इसको भी हटा ही चुका है, बाइंडिंग एनर्जी यानी लगभग अब मान लीजिए हाफ लाइफ को भी हटा दिया, मीन लाइफ को भी हटा दिया। इसका मतलब ये बोलेंगे रेडियो एक्टिविटी या न्यूक्लियाई वाला जो चैप्टर है लगभग हटा दिया, आपको नहीं भी पढ़ सकते हैं, आपको 2021 के जो NEET और jee देने वाले हैं कोई दिक्कत होना नहीं। देखिए अब ये बाद में नोटिफिकेशन पक्का आ जाएगा सिलेबस चेंज, उसमें भी अभी के लिए सिर्फ बोर्ड में बोला है, तो हम लोग बोर्ड का जो तैयारी करेंगे उसी से मिलता जुलता NEET में भी होता है, इसलिए बार बार बोल रहे हैं बात को। तो न्यूक्लियाई लगभग पूरा हटा ही दिया है, एकदम हटा ही दिया बिल्कुल। सेमीकंडक्टर में देखिए क्या चेंज किया है, कुछ नहीं किया, बस हटाया जेनर डायोड को हटा दिया है। तो जेनर डायोड वैसे ही बहुत छोटा पॉइंट होता था, तो जेनर डायोड नहीं पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा हेल्प इसमें नहीं मिला है। तो ट्वेल्थ का सिलेबस में देखिए मेजर जो चेंज आया, एक बार हम लोग इसको एनालाइज करते हैं कि कहाँ कहाँ मेजर चेंज आया है। तो देखिएगा, हमको ऐसा लगता है कि इसमें जो मेजर चेंज आया है वो आया Magnetism and Matter में। Magnetism and Matter लगभग आपको नहीं पढ़ना है, बहुत उसका छोटा सा पॉइंट आपको देखना है। परमानेंट मैग्नेट जो होता है, बार मैग्नेट, लगभग उसका मेन मेन पॉइंट नहीं पढ़ना है। दूसरा जो फायदा हुआ Alternating Current में पावर फैक्टर का जो टर्म होता है, वाटलेस Current या पावर फैक्टर, वहां इसको नहीं पढ़ना है, दो पॉइंट हो गया। उसके बाद एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में जाएं या रे ऑप्टिक्स में जाएं तो यहाँ पे एक फायदा आपको ये हो गया कि प्लेन मिरर और कॉन्केव कन्वेक्स मिरर, ये मिरर नहीं पढ़ना है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट रिजॉल्विंग पावर नहीं पढ़ना है, इतना फायदा हो गया। और एक न्यूक्लियाई में आपको फायदा होगा कि न्यूक्लियाई लगभग आप पूरा छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें एक ऑन एवरेज हमको पता चल गया और ऐसा ही मिलता जुलता jee NEET में होगा। अब इलेवेंथ के बारे में डिस्कस कर लें तो इलेवेंथ में देखिएगा बोर्ड पे फिजिकल वर्ल्ड। फिजिकल वर्ल्ड में वैसे भी हम लोग इतना डिटेल में पढ़ते हैं नहीं, इससे क्वेश्चन भी इतना पूछता नहीं है, तो फिजिकल वर्ल्ड में क्या चेंज किया नहीं चेंज किया इसको ध्यान में नहीं दीजिए। आगे चलिए, इसमें डायमेंशन में चेंज नहीं किया है, यूनिट और डायमेंशन जैसा है एज it is है, उसमें कोई चेंज नहीं है, वो जितना पढ़ना था उतना ही पढ़ना है। Motion in a straight line, तो मोशन इन स्ट्रेट लाइन में फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बारे में नहीं पढ़ना आपको, हटा दिया है। Motion in straight line, position time जो होता है ना, XT graph, XT graph, VT graph, AT graph, उसके बारे में बोल रहा है कि नहीं पढ़ना है। Position time graph, XT graph नहीं पढ़ना है आपको, स्पीड वेलोसिटी भी नहीं पढ़ना है। तो बताइए ये कि मोशन को बिना वेलोसिटी स्पीड को जाने आप मोशन को पढ़ पाएंगे? इसका मतलब ये है कि ये सब का जानकारी आपको चाहिए ही। सिर्फ इलेवेंथ का जो बोर्ड का एग्जाम होगा उस बोर्ड के एग्जाम में इससे क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि what is speed, what is velocity, ये करके क्वेश्चन नहीं पूछेगा। लेकिन फाइनल एग्जाम NEET और jee में तो आपको पूछेगा एंट्रेंस में, उधर तो पूछेगा ही। लॉ ऑफ मोशन में कह रहा है क्या क्या नहीं पढ़ने के लिए, फर्स्ट लॉ नहीं पढ़ना है, मोमेंटम के बारे में नहीं पढ़ना है, तो ये सब करना है, ये सब का नॉलेज हमको होना ही चाहिए। आगे का चैप्टर पूरा का पूरा मैकेनिक्स पढ़ने के लिए इसका नॉलेज होना चाहिए। तो ये नहीं भी पढ़ना है फिर भी पढ़ना है, इतना मान लीजिए कि कुछ हम लोग को इससे फर्क नहीं पड़ता है कि इसमें जो बात लिखा है, क्योंकि जानकारी तो चाहिए ही। आपसे बोलेगा कि tan theta plus cot theta पढ़ना है सिलेबस में, लेकिन प्लस का मतलब नहीं पढ़ना है, यानी वन प्लस टू प्लस का मीनिंग नहीं पढ़ना है, पर tan theta plus cot, cot theta तो पढ़ना ही है, तो फिर प्लस तो पढ़ना ही पड़ गया ना। वही बात ये बोल रहा है कि आपको न्यूटन्स लॉ मोशन पढ़ना नहीं है, तो फिर आगे का Rotation और दूसरा चैप्टर कैसे पढ़ाई होगा, तो सब आपको पढ़ना है। क्या है system of particle rotational motion, देखिए इसमें क्या नहीं पढ़ना है। Parallel perpendicular axis theorem, moment of inertia का जो थ्योरम होता है parallel and perpendicular axis theorem, ये नहीं पढ़ना है। तो बिना इसके रोलिंग कैसे पढ़ेंगे हम लोग? तो ये है कि ये सब चीज़ का जानकारी चाहिए, सिर्फ बोर्ड में आपको नहीं पूछेगा। ये बोलने का मतलब है सिलेबस का कि बोर्ड में इसको हम नहीं पूछेंगे, एग्जाम में आपको क्या जरूरत पड़ता नहीं पड़ता वो आप देखिए। तो इसका मतलब पढ़ना ही है, कोई हेल्प नहीं मिला। ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन में देखेंगे केपलर्स लॉ को नहीं पढ़ना, acceleration due to gravity, जी जो फॉर्मूला होता है G M by R square, इसको नहीं पढ़ना, इसको भी पढ़ना ही है आपको। आप इतना जान लीजिए कि हमको नॉलेज होना चाहिए तभी जाके पूरा का पूरा ग्रेविटेशन को देख पाएंगे, ठीक है। आगे चलती है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड। इसमें देखिए आपको हेल्प मिला है क्या, पॉइजन रेशियो नहीं पढ़ना है, modulus of rigidity, Poisson ratio, elastic energy, तो बहुत थोड़ा सा पॉइजन रेशियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं था, बहुत कम पूछता था, rare question. Shear modulus of rigidity, इससे भी बहुत ही कम क्वेश्चन पूछता है, तो जो फालतू है, जो नहीं पूछा जाता वही सबको यहाँ से हटा दिया है, बाकी सब तो पढ़ना ही है। आगे है थर्मल प्रॉपर्टी जो मैटर, हीट वाला चैप्टर, इसमें क्या नहीं पढ़ना है, जो हमारे लिए काम का है वो है कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन। यहाँ पे आपको हेल्प मिल गया है। तो आपको कंडक्शन, कंडक्शन में होता था ब्लॉक लगा रहता था, दो ब्लॉक लगा हुआ है, K one K two thermal conductivity होता था, के वन के टू तो टोटल कंडक्टिविटी कितना, इस टाइप का जो क्वेश्चन जितना है वो वाला सेक्शन आपको नहीं पढ़ना है। और रेडिएशन जिसमें स्टीफेंस लॉ होता था, ब्लैक बॉडी रेडिएशन, वो सेक्शन नहीं पढ़ना है। न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग जितना भी यहाँ से है, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, ये जितना पोर्शन है आपको नहीं पढ़ना। अपने नोट्स में जो कंडक्शन जहाँ से स्टार्ट, हीट ट्रांसफर जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहां से लेकर लास्ट तक Newton's law of cooling, radiation जितना है उसमें वो उतना दूर तक आपको नहीं पढ़ना है। तो इसमें हमको काफ़ी हेल्प मिल गया, लग रहा है कि इसमें आपको एक पोर्शन आपको रिड्यूस हो गया, नहीं पूछेगा। और ये ऐसा सिलेबस किया है तो दो, 2021 में जो NEET देंगे उसमें नहीं, उसमें तो पूछेगा ही पूछेगा। 2022 में यदि कुछ होगा सिलेबस में चेंज वहाँ पे जाएगा। तो अभी हम इसके लिए देखिए इलेवेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास को समझिए, ट्वेल्थ क्लास में कुछ घटाया है तो 2021 यानी अगले साल जो NEET देंगे उसमें तुरंत दिखेगा वो चेंज, लेकिन 2022 में जो एग्जाम देंगे उसमें वापस आ जाएगा, क्योंकि ये कोरोना का जो कंडीशन है ये सब नॉर्मलाइज हो जाएगा, स्टेबलाइज सिचुएशन जैसे ही होगा वापस सिलेबस वही सब आ जाएगा। आगे देखिए कहाँ पे हीट मिला है, थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स क्या हमको हेल्प मिल गया, हीट इंजन रेफ्रिजरेटर नहीं पढ़ना है, तो थर्मोडायनेमिक्स हीट इंजन और फ्रिज वाला जो कॉन्सेप्ट है उसको नहीं पढ़ना है। ठीक है, इससे क्वेश्चन इजी ही पूछता था, बहुत टफ नहीं पूछता था, ठीक है, नहीं पढ़ेंगे बोर्ड के लिए। वेव में कह रहा है कि फंडामेंटल मोड हार्मोनिक, मोड और हार्मोनिक सब स्टैंडिंग वेव में आता है, तो स्टैंडिंग वेव वाला पोर्शन नहीं पढ़ना है, डॉपलर इफेक्ट को नहीं पढ़ना है। ठीक है, ये बोर्ड के लिए सिर्फ, आपको एग्जाम के लिए भी कुछ बोला नहीं इसमें। ठीक है, तो इलेवेंथ में जब देखेंगे कि क्या क्या चेंज आया है जो बोर्ड वालों के लिए, तो बहुत ज़्यादा खास हमको नहीं इसमें दिख रहा है। इसमें बस एक जगह आपको दिखता है यहाँ पे हीट चैप्टर में आपको है कि कंडक्शन और रेडिएशन वाला पोर्शन नहीं पढ़ना, और थर्मोडायनेमिक्स में इंजन, फ्रिज और ज़्यादा कुछ नहीं। साउंड में जाइएगा तो डॉपलर इफेक्ट नहीं पढ़ना और स्टैंडिंग वेव के बारे में ज़्यादा नहीं जानना। तो हम लोग फिर से एक बार कंक्लूड करते हैं जो हम लोग को किस तरह से देखना है। ट्वेल्थ वाले पोर्शन में लगभग सब पढ़ना है, कहाँ कहाँ छोड़ सकते हैं तो हम लोग छोड़ सकते हैं यहाँ पे मैग्नेटिज्म मैटर में पूरा लगभग लगभग छोड़ दीजिए, न्यूक्लियाई को लगभग छोड़ दीजिए, ऑप्टिक्स में मिरर के फॉर्मूला को है, मिरर को छोड़ के ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट को भी आधा छोड़ छोड़ देना है, और लगभग आपको इसके बाद पूरा पढ़ना है। और यही पैटर्न बिल्कुल यही सिलेबस आपको होने वाला है jee और NEET में, ये मेरा हम मानना है, ऐसा नहीं ऑफिशियल कुछ है नहीं। ठीक है, तो हम लोग डिस्कशन कर लिया और कुछ भी इसके बारे में इतना रिसर्च नहीं करेंगे। Physics का आपको बता दिए हम, आप केमिस्ट्री का देख लीजिएगा क्या चेंज किया नहीं किया है, लेकिन जो भी चेंज किया है किसी भी सब्जेक्ट में तो उतना ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है।
बहुत थोड़ा सा चेंज किया है, इतना ज़्यादा भी नहीं चेंज किया है। अब मैथ्स में देख लीजिएगा, केमिस्ट्री में देख लीजिएगा, जो चेंज किया है बहुत थोड़ा बहुत किया है। और इसलिए किया क्योंकि इतना दिन में लड़का को पढ़ने का टाइम नहीं मिला, कोचिंग ट्यूशन जो भी है क्लासेस नहीं कर पाया लड़का, तो सिलेबस को थोड़ा घटाने का कोशिश किया, लेकिन घटाया है नहीं, रियलिटी में बहुत ही कम घटाया, हम लोग को इतना फर्क नहीं पड़ेगा। तो ठीक है, आप लोग कीजिए पढ़ाई स्टार्ट कीजिए, अच्छे से काम कीजिए और टेंशन वेंशन मत लीजिए, जैसा है नॉर्मल ही पढ़ना है, बस इतने मान के चलना है। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।